तो हम खेलने अभी फ्रेंट लाइन फ्यूल्स ओफ वार का पार्ट 6 और इसमें हमें एक न्यू वेपन मिलने वाला है एर स्ट्राइक का तो हमें हैड़कॉर्टर्स और कैप्चर करने हैं और हमें स्कॉाड पूरी मिलने वाली है यानि हमारी टीम और हम उसको लेकर जाएंगे और हैड़कॉर्टर्स और अलग अलग जगें उन्हें कैप्चर करना है इसमें एरिस्ट्राइक वाले मोड में मज़ा आने वाला है बहुत जादा अब इसमें बता रहा है कि हमें गैरिसन हेड़कॉर्टर और मोटर पूल दोनों को कैप्चर करने दो अब्जेक्टिव हैं और जहां पर यह कैप्चर करने को बता रहा है वहां पर लाइट मशीन गन्स भी है और लाइट आर्मर्ड वहिकल्स भी है यह हमार पास एयर स्ट्राइक केपिलिटी का रिमोट है अब देखते हैं मिशन किता खतरनाक होने वाला है अब यह आज तक समझ में नहीं है हैलमेट इतना उचा कैसे जाता है कि अब गया बेटा तु तो इतने पास के मतलब वार में मुझे स्नाइपर यूज नहीं करना चाहिए पता नहीं क्यों मिला है यह तो इसल्ट ट्राइफल वाला पूरा काम है इसके लिए स्नाइपिंग ठीक रहेगा यह देखो हैलमेट कहां गिरा इसमें इस गेम में काफी ग्लिचेज है अगर आप शैडो देखो के चीजों की आपजेक्स की तो वह शैडो जो है जैग्ड है और फ्लिकर करती रहती है अगर आप चलो यार स्नाइपिंग ओ यूस किया जाए कुछ यह देखो इसका कहां किया है यह बेटा सब की ले लूँगा मैं तुम लोग फुद्दू फुद्दू यह ओ भाई इसकी तो मैं ले लूँगा और भी कोई है क्या यह देखो यार तुम ऐसे करो गए यह उधर है छुपा हुआ तू तो गया बेटा अब यह हेड़कॉर्टर है जिसको हम सामने स्कॉप से देख रहे हैं हमें हेड़कॉर्टर भी कैप्चर करना है और गैरिसन पोस्ट भी पहले इधर ही दावा बोलते हैं उचाई से सब कंट्रोल हो जाएगा इधर देखो किसी ने जो है रोकेट लॉंचर मारा है लगता है कोई लटक गया है किस किस को कवर करूं मैं कवर मी मुविंग देखो मैंने दो बम मारा था दोनों लटक गए इधर भी एक आद तो होगा ही कोई ना कोई चुपा हुआ यह देखो एक है इसको भी यूज करें भाई आजवा बेटा किसके में दम आओ यह तो आर्मर्ड मशीन गान है इस पे तो असर भी नहीं होगा तुम्हारे गोलियों का इसे बस लॉंचर से डिस्ट्रॉई किया जा सकता है वो तुम्हारे बसकी नहीं है मारना अब यह हमने कैप्चर कर लिये है यह हमारे बस एरिस्ट्राइक रिमोट है कैप्टिबिलिटी बला हम तीन एरिस्ट्राइक तो करी सकते हैं यह हमारी सब मशीन गान है इसकी अवाज सुनो भाई क्या घातक है वो बात अलग है इससे कुछ मैं करनी भाया यह है यह एर स्ट्राइक कैपिबिलिटी अब चुप चुप के मारोगे तो यह बहुत मार रहा है यह और यह जो सामने दिख रहा है ना रैड कलर का स्मॉक वह भी एक पोस्ट है जो हमें कैप्चर करना है कि चलो अब उधर ही चलते हैं कैप्चर करने है क्योंकि फिर गाड़ी आने लगेंगी तो फिर दिक्कत हो जाएगी कि चले गया गाड़ी आई नहीं अभी तो नहीं आ लिए चलो फिर मूव करते हैं कि कौन है भाई मूव हो अपने ही आदमी है कि रास्ता दो भाई उसको हमें कैप्चर करना है इधर कोई ना कोई गंदा तो होगा चुपा हुआ कि यह लोई यह लोई अभी भाई अरे-अरे-अरे-अरे-अरे कोई तो आओ भाई सपोर्ट के लिए कि आगे सब मेरे स्कॉर्ड बजाने लगे इनकी कि यह अभी तो मरे नहीं हो गया तो अब यह चेक पोस्ट हम मनाएंगे इदर और यह हमारे पास एक वेपन रेल गने इसको लगाएंगे हम इधर ताकि ताकि यह दोनों तरफ जो है सपोर्ट दे सके राइट में भी और मिड में भी अब देखो यह हमने गन लगाया यह देखो अब यह एरिया सिक्यूर हो चुका है तो आर्मर्ड वाहिकल के लिए हम जाएंगे हैड़कॉर्टर पर क्योंकि वह उचाई पर है तो अधर हम बहुत जगे कंट्रोल कर सकते हैं बहुत जगे को यह देखो यह गाड़ी इदर आ गई आर्मर्ड वाहिकल अब इसको उड़ाना है हमें यह लोक होने के बाद इसकी तो ऐसी तैसी हो जाएगी हम इन चार मिनटों में देखना क्या गदर होने वाला है दोड़ती भी वहिकल आ रही है एक और इस गंट से मैं इसका कुछ नहीं कर सकता और यह मेरी पुंगी बजाने वाले हैं इससे बड़ी हैं रोकेट लॉंच रहे हैं कि एक मारो और बंदा खता हूँ लेकिन इस मशीन गन की आवाज बड़ी मसता है रेल गन की कौन है भाई पीछे से मारते हैं पिर आगया भाई कितनी गाड़ी आ रही है यह तो गया कि उपर से मार रहा है या कि मैं तुम्हें अभी जाने दे रहा हूं ने तो यह फिर आगया गाड़ी इतनी वेहिकल्स इधर आने वाली है कि बुद्धी खराब कि इससे बढ़ी है मैं स्नाइपर यूज कर लूँ है यह सबसे पहले कोई भी टैंक या गाड़ी आती है ना लाइट वेट वाली वो सबसे पहले मेरे उपर ही रोकेट मारती है यह कौन चुप चुप के मारा है इसको स्नाइपर से ही लेना पड़ेगा लग रहा है यह देवो गया वेटा थो अब इदर हम एर स्ट्राइक लगा है क्या लगा दी दो एर स्ट्राइक लगा चुके है इसका क्या करना है यह तो गया अब इधर पता लगा हमें कि एनिमी ने जो मोटर को आप चो है वो कैप्चर कर रख है तो अब हमें दुबारा जाकर उसको रिकेप्चर करना पड़ेगा अब फिर इदर वेहिकल आ चुकी है एक आर्मर्ड वेहिकल पहले इसको खत्म करते हैं कि दोड़ना पड़ेगा भाई लगता है मेरे मेरे जो स्क्वाड वाले हैं वो शायद कैप्चर कर सकते हैं अगर में उपर से थोड़ा सा कंट्रोल कर लूँ तो जो भी दिख रहे हैं उपर वाले उनको लटका दिया जाए फिर आगई अभी बार बार बोल ले मेरे को दिमाग खा रहा है री सिक्यूर करो और री सिक्यूर हो चुका है शायद मेरे खाल से ब्लू स्मोक तो आ रहा था हुदा यह दो कितनी गंदी मौत मारा है तू जाएगा पहला वेव यानि खतम हो चुका है कुछ भी को होगा है मजा तो आ रहा है इसमें रोकेट्स देखो कि मस्त मारा है अधर रहे हैं पाट रहे है बिलकल वा यह पर से आ रहे हैं दो थीन यह तो गए है यह जोगा पुस्ट है इस जाए मैं है के जाए कैज देख में कि यह चुपके बंदा जाके इधर इधर एक रोकेट मारते हैं कि मारी देते हैं पूँँँ कौन मार रहा है भाई गंदे तरीके वाला मार रहा है कि इधर एक मार देते हैं लो डेटा हम भी मरें कि दिपलोई करते हैं दुबारा कि यह देखो हमने जो एर स्ट्राइक के लिए लगाया था अब जाकर हुआ है कि थोड़ा टाइम लगता है एर स्ट्राइक बुलाने में वाई साब मजा आ जाता है बिलकुल कि इधर भी होंगे फुद्दू लोग कि अब भॉई के टैंक है बहुत भरंकर वाला कि उड़ाओ कि तीन चार मारना पड़ेगा तब जाके कुछ होगा इनको तेरे को तो बम से मारूंगा यह तो गया इसकी तो गया इसकी तो गया इधर भी कोई बंदा होगा नीचे जाकर देखके आते हैं छुपे हैं भाई दो-दो हैं अच्छा इसी बीडिंग में आजाए आव बेटा तुम्हारा इन्तिजार कर रहोँ आगा यह बचा हुआ है कि छुप छुप के मार के बाग जाते हैं और यह सारे ब्लड अपने ही हैं ग्या अब बहुत सुताई की है भाई मेरी अब बजा डाला तुम भी लो विटा एक यह लो अब बंदूक लेकर जाते हैं नीचे कोई ना कोई छुपा होगा अब इधर तो कोई नहीं दिख रहा है एड़कॉर्टर में नीचे होगा कोई ना कोई अब यह शौर है वह फटे गया है अब कोई है क्या कोई नहीं है भाई सबकी बजा डाली अब गन लेकर जाते हैं नीचे कोई ना कोई तो होगा यह है यार एक यह क्या बात हुई यार मैगजिन रिलोड करने लगा इसने मेरी मार दी बहुत बचाओं बाई बहुत तरीके से थोड़ा सा और डिले होता ना फिर से डिप्लॉइमेंट करनी पड़ती हेड़क्वाटर री सिक्यूर कर लिया हमने यह कुछ एक चिन्दी चोर आजाते हैं अब तो नहीं लग रहा कोई आएगा और सेटलाइट से देखने में पता लग रहा है कि वह आर्मी या तो डिस्पर्स हो चुकी है या बाग चुकी है तो यह हमारे लिए बैनेफिट है और हम जीत चुके हैं अब हमें थोड़ी बदाहियां देखेंगे लिए अब हमें थोड़ी बताहियां दी जा रही है और हमें लेने के लिए स्वागत करने के लिए हेलिकॉप्टर आया है अब हमें खिएखेंगे लिए गजो भी बताहिए